आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया है, घोड़ा गाड़ी के पहिए जिसका द्रव्यमान 20 किलोग्राम तथा त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है, एक स्थिर गेंद जो 25 न्यूटन पर तनाव उत्पन्न करती है, डोरी से लटकाई गई है। रस्सी के घर्षण तथा द्रव्यमान को नगण्य मानते हुए चक्र का कोणीय त्वरण है। ठीक है तो चक्कर का हमें यहाँ से जो हमारे पास घोड़ा गाड़ी का पहिया है उसके कोणीय त्वरण अल्फा की गणना करनी है, जबकि इसका द्रव्यमान जो हमें है वो हमें m इक्वल टू दिया गया है 20 किलोग्राम का। ठीक है, तथा त्रिज्या को अगर हम स्मॉल are से लिख लें तो ये हमारे पास 20 सेंटीमीटर की है, मीटर में लिखेंगे तो 100 से भाग दे देंगे तो ये आ जाती है हमारी एक बटे पाँच मीटर की। ठीक है, ये हमारी त्रिज्या आ गई। तो इस पहिए के लिए अगर हम यहाँ से जड़त्व आघूर्ण लिखें, जड़त्व आघूर्ण, तो जड़त्व आघूर्ण जो होता है हमारे पास वो हमारे पास होता है एक बटे दो I equal to M R square. तो ये हो जाएगा एक बटे दो एम हमारे पास कितना है बीस, आर का स्क्वायर एक बटे पाँच का होल स्क्वायर। ठीक, तो ये यहाँ से निकल के आ जाता है जीरो दशमलव चार किलोग्राम मीटर स्क्वायर का। ये हमारे पास आ गया इसका जड़त्व आघूर्ण पहिए का। ठीक है, हमें गणना करनी है अल्फा की, तो जानते हैं जो बल आघूर्ण टाउ होता है वो इक्वल होता है आई गुणे अल्फा के। ठीक है, चूंकि हमें रेखी बल दिया गया है 25 न्यूटन का, तो कोणीय जो बल आघूर्ण होता है उसके साथ संबंध होता है रेखी बल का एफ गुणे आर का, इक्वल हो जाएगा आई गुणे अल्फा। अब यहाँ से अल्फा की अगर हम गणना करेंगे तो एफ गुणे आर बटे आई हो जाएगा। एफ हमारे पास कितना है 25 न्यूटन, आर त्रिज्या जीरो दशमलव चार और बटे में आ जाता है ये हमारा, ये आ गया आई, तो आई हमारे पास कितना आया है जीरो दशमलव चार, आर हमारे पास ऊपर आएगा क्योंकि आर हमारे पास जो है वो एक बटे पाँच है, तो आर आ गया एक बटे पाँच और आई आ गया जीरो दशमलव चार। ठीक, तो ये यहाँ से निकल के आ जाता है अल्फा इक्वल टू बारह दशमलव पाँच और ये आ जाता है रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर में, जो कि प्रश्न का आंसर हो जाता है कि कोणीय त्वरण जो हमें प्राप्त होगा वो बारह दशमलव पाँच रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर का प्राप्त होगा। ऑप्शन देखेंगे तो चौथा ऑप्शन यहाँ से हमारे पास सही हो जाएगा। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।